पाठ चार, जी होता चिड़िया बन जाऊँ। बच्चों सुबह सुबह घर की मुंडेर पर बैठी चिड़िया जब ची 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 करके जगाती है तो कैसा लगता है? अच्छा लगता है ना? डाली डाली फुदकती, दाने चुगती, चिड़िया जब पंख फैलाकर आसमान में उड़ती है तो मन करता है, काश हमारे भी चिड़िया की तरह पंख होते तो हम भी उसके साथ दूर दूर घूम कर आते। इस कविता का कवि भी कुछ ऐसा ही सोच रहा है। वह चिड़िया बनकर क्या क्या करना चाहता है, आओ देखें। जी होता चिड़िया बन जाऊँ। जी होता चिड़िया बन जाऊँ, मैं नभ में उड़कर सुख पाऊँ। मैं फुदक फुदक कर डाली पर डोलूं तरु की हरियाली पर। फिर कुतर कुतर कर फल खाऊं, जी होता चिड़िया बन जाऊँ।
जंगल जंगल में उड़ विचरूं, पर्वत घाटी की सैर करूँ, सब जग को देखूँ इठलाऊं, जी होता चिड़िया बन जाऊँ।
कितना स्वतंत्र इनका जीवन, इनको न कहीं कोई बंधन। मैं भी इनका जीवन पाऊँ, जी होता चिड़िया बन जाऊँ।
कवि सोहनलाल द्विवेदी।
बच्चों, आपको पता चला कि कवि चिड़िया ही क्यों बनना चाहता है? क्योंकि चिड़ियों का जीवन स्वतंत्र है, कोई बंधन नहीं, कोई चिंता नहीं। इसलिए कवि चिड़िया बनकर दूर दूर तक उड़कर घूमना चाहता है। यह कविता हमें पक्षियों से प्रेम करना, प्रकृति से प्रेम करना और आनंद लेना सिखाती है। देखें शब्दों के पिटारे में क्या है। आओ अब कविता से कुछ ऐसे शब्द छांटते हैं जिनके अंत में ऊं की आवाज़ आई है। जाऊँ, पाऊँ, खाऊं, इठलाऊं। ये शब्द जिन जिन पंक्तियों में आए हैं वे पंक्तियाँ बोलो। जी होता चिड़िया बन जाऊँ, मैं नभ में उड़कर सुख पाऊँ, फिर कुतर कुतर कर फल खाऊं, जी होता चिड़िया बन जाऊँ। सब जग को देखूँ इठलाऊं, जी होता चिड़िया बन जाऊँ। मैं भी इनका जीवन पाऊँ, जी होता चिड़िया बन जाऊँ। नए शब्द। नभ, आकाश, विचरूं, घूमूं, सुख, आनंद, पर्वत, पहाड़, तरु, पेड़, घाटी, दो पहाड़ों के बीच की ज़मीन, कुतर कर, छोटे छोटे टुकड़े काटकर, स्वतंत्र, आज़ाद, बंधन, रुकावट।